हेलो एंड नमस्कार सभी को, मैं हूं अंकित और स्वागत है आपका हमारे चैनल travexperience के एक और नए वीडियो में। आज है मैं नासिक शहर में। नासिक शहर में कहाँ कहाँ घूमने की जगह है वो सब हम आज घूमेंगे और आपको भी दिखाएंगे और एक्सपीरियंस शेयर करेंगे यहाँ का कि आप कहाँ कहाँ जा सकते हैं, कैसे जा सकते हैं और जाना वर्थ it है नहीं है, कहाँ पे क्या चीज़ें हैं, वो सब की जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो बने रहिएगा इस वीडियो में एंड तक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। हेलो जी, गुड मॉर्निंग। अभी हम इस समय हैं नासिक में। तो अभी फ़िलहाल में हम जा रहे हैं सीता गुफा, जो कि स्थान है भगवान श्री राम जहाँ पे रुके थे पंचवटी में और उनके वनवास के टाइम पे। तो वहीं हम जा रहे हैं, देखते हैं आज वहाँ पे दर्शन करके कि क्या स्थिति है, जो पुराना था वैसा अब कुछ है कि नहीं, अवशेष की सब नया बन चुका है। तो हिसाब से हम देखते हैं और उसके हिसाब से आपको भी दिखाएंगे। तो अभी फ़िलहाल में हम यहाँ से निकल रहे हैं पंचवटी से, पंचवटी के लिए, और यहाँ से लगभग 9 से 10 किलोमीटर का डिस्टेंस है और टाइम अभी यहाँ से 25 से 30 मिनट का टाइम बता रहा है जीपीएस। तो अब देखते हैं कि कितने टाइम में पहुँचते हैं जीपीएस के अनुसार, क्या उससे पहले पहुँच जाते हैं। और फिर वहाँ पे और भी जगह हैं, तो और भी जो स्थान है वहाँ पे और भी देखेंगे और आपको भी दिखाएंगे और हमारा एक्सपीरियंस शेयर करेंगे कि भाई कैसा क्या है यहाँ पे, कैसे जा सकते हैं, कैसे क्या टाइमिंग्स रहते हैं, सब चीज़ें देखेंगे और आपको भी बताएंगे। तो अभी फ़िलहाल तो चलते हैं। तो लगभग आधे घंटे का सफ़र करके हम लोग पहुंच गए थे सीता गुफा। सीता गुफा पहुंचने के बाद हमने देखा पार्किंग की वहाँ पे ऐसी कोई प्रॉपर व्यवस्था नहीं है। आप ऐसे अपने साइड में रोड के कहीं भी आप जगह देख के पार्क कर सकते हैं गाड़ी। तो हमने ऐसे पार्क कर दी गाड़ी। ये गाड़ी पार्क कर दी हमने यहाँ पे पीछे। यहाँ पे ऐसे दिख तो नहीं रही मुझे प्रॉपर पार्किंग। अब देखते हैं, ये एक ये एरो बना है यहाँ पे, श्री राम लक्ष्मण गुफा दिख रहा है, फिर ये गोरखनाथ मंदिर है। गाड़ी पार्क करने के बाद हम लोग <clears throat> आगे बढ़े पैदल पैदल, तो सामने ही था मंदिर, कालाराम मंदिर यहाँ का।
और काला राम मंदिर से आप थोड़ा सा आजू बाजू देखोगे तो आपको ऐसी दुकानें मिलेंगी फूल मालाओं की और बाकी कुछ आर्टिफैक्ट्स की, तो आप देख सकते हो। फिर उसके बाद में ये है ये हरिहर महादेव मंदिर। उसके बाद ये मार्केट एरिया मिलेगा आपको, ये देख सकते हो आप, जहाँ पे एक प्रसाद और भी कुछ कुछ चीज़ों की शॉप्स हैं, तो आप चाहें तो ले सकते हो आपकी इच्छा के अनुसार। यदि कुछ लेना है आपको तो देख सकते हो कैसे बैग्स वगैरह, और बैग्स की ज़्यादा देर दिख रही थी मुझे शॉप्स, और एक अच्छा रेस्टोरेंट भी दिखा। यह है सीता गुफा। तो कालाराम मंदिर से और थोड़े ऊपर आएंगे तो सीता गुफा आपको मिलेगी। तो हमने भी अंदर सीता गुफा के दर्शन किए, देखा तो अंदर नॉर्मल सी एक गुफा बना के रखी है, आर्टिफिशियल ही है वो। वहाँ पे अंदर भगवान के आपको मूर्तियाँ मिलेंगी, आप उनके दर्शन करें भगवान के और वापस आ सकते हैं। थोड़ा पुराना टाइप में उन्होंने बनाया है, मोस्टली सब आर्टिफिशियल ही है, बस स्थान का महत्व है, तो आप स्थान का दर्शन कर सकते हैं यहाँ पे। तो हमने भी एंट्री की साइड से और थोड़ा टाइम लगा, 10 से 15 मिनट का टाइम आपको लग जाएगा लाइन में, क्योंकि अंदर गुफा है तो उसमें आने जाने में टाइम लगता है, तो इसलिए थोड़ा टाइम लग जाता है। मोबाइल अलाउड नहीं है, वीडियोग्राफी अंदर। टाइमिंग आप देख सकते हो ये है। गुफा के बाहर ही आपको ऑटो मिल जाएंगे जो कि 30 रुपये प्रति सवारी में आपको ये सब जगह घुमा देंगे। तो हम भी ऑटो से घूमे यहाँ पे।
क्यों छुपा के रखा? जब शूर्पणखा का नाक कटा, नाक काटने से रावण के दो भाई थे, खर और दूष, और 14,000 अक्षय युद्ध करने आए।
अच्छा,
उस टाइम में पूरा जंगल था, जंगल में ढूंढना का तो राम भगवान ने साक्षी के लिए 5 पेड़ लगाए, वही 5 पेड़ गाँव को पंचवटी बोलते।
चल ये लंबे हनुमान जी।
लक्ष्मी नारायण बड़ा मंदिर नासिक में जो कुंभ मेला लगता, जितने भी साधु महात्मा लोग आते हैं, इसी जगह को नारियल देख के स्नान के लिए गोदावरी घाट जाते हैं। ये कुंभ मेले का बड़ा मंदिर लक्ष्मी नारायण, अंदर जाओ दर्शन करके आ जाओ आपको। लक्ष्मण ने तप किया, जगह को तपोवन बोला जाता। शूर्पणखा का नाक कटा, गोदावरी में फेंक दिया, नाम पड़ा नासिक। पहले नाम था पद्मानगर। नाक काटने से नासिक बोलते हैं, तप करने से तपोवन बोलते हैं।
ये स्थान है जहाँ पे लक्ष्मण जी ने शूर्पणखा की नाक काटी थी, तो ये एक ऐसी प्रदर्शनी टाइप में बनाई हुई है, यहाँ पे आप दर्शन कर सकते हैं यहाँ पे, और लक्ष्मण जी के शेष नाग रूपी दर्शन कर सकते हो आप यहाँ पे।
तो ऐसे कुछ सब जगह हैं और यहाँ पे एक्सप्लेन किया हुआ है ऑटो वाले ने, तो आप बढ़िया ऑटो कर लें और आप घूम सकते
जो नदी आता है इसे गोदावरी बोलते हैं, बाजू में जो नदी आता है उसे कपिला बोलते हैं। दो नदी का संगम है। वो झंडा लगा है ना, उधर जाना है आपको। उधर तीन कुंड है, ब्रह्मा विष्णु महेश। सीता माई ने अग्नि प्रवेश के अग्नि कुंड है। सीता माई का नहा धोने का जगह है। शूर्पणखा का नाक कटा गोदावरी में फेंक दिया, नाम पड़ा नासिक, पहले नाम था पद्मानगर। वो झंडे के पास जाना, सारा दर्शन करके आना।
ये राम भगवान और सीता माता जी का चप्पल राम भगवान सीता माता जी का दर्शन है। जो तीन भगवान इधर खड़े हुए थे, ब्रह्मा विष्णु महेश, ये तीन भगवान के चरण लगने से तीन तीर्थ है, तीन कुंड है इधर। ये तीन भगवान को साक्षी मान के सीता माता ने अग्नि में प्रवेश किया था। ये अग्नि कुंड है। रावण जो लेके गए वो सीता माता का मायावी रूप रावण लेकर गए पंचवटी सीता गुफा से। सीता माता का असल रूप तीन भगवान के सामने अग्नि में गुप्त रखा था। ये अग्नि कुंड है, ये बीच में वाला मुक्ति कुंड है, सीता माता स्नान करने वाली जगह। नीचे में कपिल ऋषि तप करके लाए कपिला नदी, त्र्यंबकेश्वर से आती गोदावरी, दोनों नदी का संगम होता थी। ये जल लेना, तीर्थ लेना तो।
हो। यहाँ पर आपको लोग बैठे हुए मिल जाएंगे जो कि आपको यहाँ की जगह के बारे में बताएंगे, तो आप यहाँ पे सुन सकते हो उनके बात और देख सकते हो। हम जब गए थे थोड़ी बारिश हो रही थी तो ऐसा कुछ समझ में नहीं आया। बस मुझे मोस्टली जब सभी स्थानों पे गया तो मुझे जिस जिस स्थानों पे गया मैं सभी का स्थान का महत्व लगा मोस्टली। बाकी सब तो आर्टिफिशियल है, अब समय है चेंज हो गया है तो सब आपको ओरिजिनल तो कुछ नहीं दिखेगा। बस हाँ, जगह का महत्व है तो आप देख सकते हो और घूम सकते हो। यह राम घाट गोदावरी नदी का, जो कि इस प्रकार आप देख सकते हो। और उसी के सामने आप देखोगे तो कपिलेश्वर महादेव का मंदिर है, तो आप यहाँ पे भी दर्शन कर सकते हो। और ये वही लिस्ट जहाँ पे लोग सब घुमाते हैं। जो हमने अभी एरिया दिखाया आपको, उस एरिया को तपोवन एरिया कहते हैं। तो हमने सब जगह घूमने के बाद यहाँ आ गए पांडव लेनी केव्स में।
हेलो गाइस, हम आ गए हैं पांडव गुफा। यहाँ की लेनी केव्स बोलते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे आपको चलना है तो ऐसे सीढ़ियों पे चढ़ के जाना पड़ेगा। देख सकते हो आप, थोड़ी सीढ़ियाँ हैं पर जगह तो बहुत सुंदर लग रही है। पूरी ग्रीनरी है आजू बाजू, पूरे पेड़ों से ढका हुआ सब क्षेत्र लग रहा है। यहाँ की एंट्री टिकट भी है 25 रुपीज़। ऊपर पहुँचे ज़रा, फिर देखते हैं क्या चीज़ है। चलो,
केव्स तक पहुंचने के लिए आपको ऐसी सीढ़ियां चढ़ के जाना होता है। यहाँ पे और कोई ऑप्शन नहीं है तो आपको सीढ़ियाँ चढ़ के ही जाना पड़ेगा, तो इस बात का ध्यान रखें। आप ऑनलाइन टिकट भी बुक कर सकते हैं इस QR code को स्कैन करके और इनकी वेबसाइट से, तो आप देख सकते हो पॉज करके।
ये देखो गाइस, यहाँ पे ऐसी 24 गुफाएं हैं, केव्स हैं पांडव की। अच्छा है यहाँ पे देखिए एक झरना गिर रहा है ऐसा, ऊपर से बारिश के साथ आने में बढ़िया अच्छा लगेगा आपको। आ सकते हैं आप यहाँ पे घूमने। यहाँ पे देखिए नंबरिंग भी है हर केव के साथ, ऐसी नंबरिंग है आपको मिल जाएगी। ये देखिए ये नेक्स्ट, ये नेक्स्ट, तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। ये छोटी छोटी केव्स हैं, अच्छा लग रहा है वैसे यहाँ पे, है ना,
हाँ, अच्छा लग रहा। मस्त मौसम सही है।
मौसम के हिसाब से। मस्ट विजिट प्लेस है गाइस। आप यदि नासिक आ रहे हो तो यहाँ पे एक बार ज़रूर आना, वर्थ it रहेगा। 25 रुपीज़ यहाँ की टिकट है एंट्री की, पर अच्छा है तो आ सकते हो। ये भी एक ऊपर जाने का रास्ता है, लेकिन अभी बारिश के कारण बंद कर दिया उन लोगों ने। ऊपर भी एक केव है 16 15 वाली है। यहाँ पे महुए की स्मेल आ रही है ना, शायद महुए के पेड़ हैं यहाँ पे, है ना।
ये देखिए गाइस, ये नासिक शहर का व्यू यहाँ से, और ये नीचे दिख रहा है ये बौद्ध स्तूपा है एक। ये हम अभी यहाँ से यहीं से नीचे से निकल कर के आए हैं। ये देखो वो हाईवे से ही हम आए हैं अभी, और ये नासिक शहर दिख रहा पूरा।
नासिक में आप लगभग एक दिन में घूम सकते हैं, जो मैंने आपको जगह दिखाई और जगह आप देख रहे हैं। एक जगह और फेमस है यहाँ पे, जो कि यहाँ के वाइन यार्ड है, सुला वाइन यार्ड, क्योंकि वाइन के नाम से फेमस है नासिक इंडिया में, तो आप वहाँ पे भी जाकर विजिट कर सकते हैं। तो आप एक दिन में सभी जगह कवर कर लेंगे यदि आप खुद की गाड़ी से आए हैं। और यदि आप ऑटो से भी जाएँ तो सभी जगह ऑटो से आप जा सकते हैं, कोई इशू नहीं आएगा आपको। तो कनेक्टिविटी आपको कुछ ऐसी मिल जाएगी। चाहे तो आप ओला उबर से भी आ सकते हैं, यहाँ पे कैब भी चलते हैं और सिटी बसेस भी चलते हैं, उसकी आपको देखना पड़ेगा। लेकिन
ये यहाँ पे पार्किंग की जगह है, यहाँ पे स्पेस है, फ्री पार्किंग है, बस जगह देख के पार्किंग आपको करनी पड़ती है कार्स की।
नासिक में हमने कहाँ स्टे किया था उसके लिए एक अलग डेडिकेटेड वीडियो आएगा, उसके लिए वेट कीजिएगा। ये फिलहाल Is video में इतना ही। आप स्वस्थ रहें, स्वच्छ रखें अपने वातावरण को। मैं फिर मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में। जब तक के लिए गुड बाय, हर हर महादेव।